Messi की ग्रोथ हार्मोन्स वाली प्रॉब्लम का सोल्यूशन तो डॉक्टर्स ने ढूंढ लिया था, मगर एक प्रॉब्लम सॉल्व होते ही एक नई प्रॉब्लम सिर उठाकर सामने आ खड़ी हुई। इलाज बहुत महंगा था और फैमिली को ही उसका खर्चा उठाना था। शुरू में तो गवर्नमेंट की हेल्प और जिस कंपनी में Messi के फादर काम करते थे उनकी हेल्प से उसके फादर इस कॉस्ट को अफोर्ड कर पा रहे थे। लेकिन इस उभरते हुए फुटबॉल स्टार का इलाज शुरू होने के कुछ ही टाइम बाद सडनली वर्ल्ड इकोनॉमिक क्राइसिस शुरू हो गया। बहुत सारी कंट्रीज अपना लोन नहीं चुका पा रही थी, जिसकी वजह से उन्हें अपने सिटीजन्स को देने वाली बहुत सी फैसिलिटीज भी बंद करनी पड़ी। Messi की मेडिसिन की कॉस्टिंग थी पंद्रह सौ डॉलर्स पर मंथ। Messi की फैमिली का मानना था कि भाई Messi के इलाज का खर्चा उसके क्लब्स न्यूवेल्स ओल्ड बॉयज को उठाना चाहिए। क्लब ने उन्हें पैसे देना स्टार्ट कर दिया, मगर वो भी बहुत लंबे टाइम तक इस खर्च को उठा नहीं पाए। यहाँ फैमिली की टेंशन बढ़ती जा रही थी। किस्मत से स्पेन में उनके फैमिली के कुछ रिलेटिव्स रहते थे, जिन्होंने उस टाइम की पावर हाउस टीम बार्सिलोना के एजेंट से कांटेक्ट किया और उन्हें Messi के बारे में बताया। बार्सिलोना स्पेन की बहुत बड़ी सिटी है। इस टीम की अपनी यूथ एकेडमीज हैं जो छोटी छोटी लीग सर्व करती हैं और यंग प्लेयर्स के लिए ट्रेनिंग फैसिलिटीज प्रोवाइड करवाती हैं। टैलेंट की तलाश उन्हें हमेशा रहती है, इसलिए बार्सिलोना ने Messi की फैमिली को इनवाइट किया ताकि उनके कोचेज Messi को ट्राई कर सके। Messi का गेम देखकर उनके कोच बहुत इंप्रेस हुए। हाइट और एज दोनों में बाकी प्लेयर्स के कंपैरिजन में बहुत छोटा होने के बावजूद भी Messi बहुत फास्ट था। सोने पे सुहागा यह था कि पिच पर सारे प्लेयर्स में से सिर्फ एक Messi ही ऐसा था जो बॉल को बहुत अच्छे से हैंडल कर रहा था। अपने प्रैक्टिस मैच के दौरान उसने एक के बाद एक गोल स्कोर किए। हालांकि बार्सिलोना एकेडमी Messi जितने छोटे बच्चों को सेलेक्ट नहीं करती थी, मगर इसमें कोई डाउट नहीं था कि Messi को बार्सिलोना का हिस्सा बनाने के लिए वो फाइनली अब कम से कम सोचने लगे थे। टीम के डॉक्टर्स ने उसका मेडिकल एग्जामिनेशन किया और डिसाइड किया कि प्रॉपर ट्रीटमेंट और ग्रोथ हार्मोन्स इंजेक्शन से Messi की हाइट की एवरेज रिक्वायरमेंट पूरी की जा सकती है। मगर एक और बात थी जो कि वो Messi को कॉन्ट्रैक्ट ऑफर करने से पहले उसकी फैमिली को बताना चाहते थे। उन्हें इस बात की फिक्र थी कि कहीं ऐसा ना हो कि अपनी फैमिली से इतनी दूर रहना Messi हैंडल नहीं कर पाए, इसलिए वो पहले कुछ साइकोलॉजिकल टेस्ट Messi पर करना चाहते थे, ये देखने के लिए कि Messi कितना और कैसे होल्ड अप कर पाता है। लेकिन एकेडमी के स्पोर्ट्स डायरेक्टर के साथ डिनर टेबल पर बैठे Messi के डैड ने बड़े साफ शब्दों में उन्हें बता दिया कि या तो आज Messi बार्सिलोना के साथ में यहां कॉन्ट्रैक्ट साइन करेगा या फिर वो उसे रोजारियो के लिए जो भी अगली फ्लाइट अवेलेबल होगी उससे वापस ले जाएंगे।
स्पोर्टिंग डायरेक्टर कार्लोस रेक्सेच ने बिना एक पल गवाए अपना पेन निकाला, रेस्टोरेंट की टेबल पर रखा नैपकिन पेपर उठाया और उसी पर एक मेकशिफ्ट कॉन्ट्रैक्ट बना दिया, जिसमें उन्होंने लिखा कि न सिर्फ Messi की एजुकेशन और ट्रेनिंग बल्कि उसके ट्रीटमेंट और मेडिकेशन का खर्च भी बार्सिलोना उठाएगा। और इस तरह Messi बार्सिलोना का मेंबर बन गया। आज भी उनके पास में वो नैपकिन पर बनाया हुआ कॉन्ट्रैक्ट फ्रेम्ड और सेव्ड है। सन 2000 से 2003 तक बार्सिलोना की कई जूनियर टीम से खेलते और अपनी स्टार परफॉर्मेंस देते हुए Messi ने कैडेट ए टीम में अपनी जगह बनाने का रास्ता एकदम क्लियर कर लिया था। ये बेसिकली जूनियर टीम का एक हाईएस्ट लेवल था। गेम का लेवल उनके ओपोनेंट और एज ग्रुप्स Messi के लिए कभी भी प्रॉब्लम नहीं बना। उनका फंडा एकदम क्लियर था। वो हमेशा अपना नेचुरल गेम खेलते थे। पिच पर एकदम कूल रहने वाले Messi हमेशा एक क्विक अटैक करने वाली गोल स्कोरिंग मशीन थे। कैडेट ए टीम के साथ खेलते हुए उन्होंने 30 मैचों में जबरदस्त सैंतीस गोल किए। उम्र में इतने छोटे होने के बाद भी उन्हें अपनी रैंक्स में अपग्रेड होते रहने से रोकना मुश्किल था। 2003-4 का सीजन Messi के लिए ब्रेकआउट सीजन जैसा था। इस साल वो पाँच अलग अलग टीमों से खेलते हुए फाइनली उस सबसे बड़ी टीम में अपनी जगह बनाने में कामयाब हो गए, जिसे दुनिया बार्सिलोना या बासा के नाम से जानती है। 16 नवंबर 2003, जब Messi सिर्फ 16 साल के थे, उन्होंने बार्सिलोना के लिए अपना पहला मैच खेला। पोर्चुगल के पास की किसी एक जगह से इंस्पायर्ड नाम वाली टीम एफसी पोर्टो के साथ हुआ ये मैच एक फ्रेंडली मैच था। फुटबॉल में एक्चुअली दो तरह के मैच होते हैं, पहला फ्रेंडली या एग्जीबिशन मैच और दूसरा ऑफिशियल मैच। फ्रेंडली मैच होने के बावजूद यह मैच Messi के लिए बहुत ही शानदार एक्सपीरियंस रहा। आफ्टर ऑल बार्सिलोना के लिए खेलने वाले वो अभी तक के यंगेस्ट प्लेयर जो बन गए थे। तकरीबन एक साल बाद अक्टूबर 2004 में बार्सिलोना के कई सारे प्लेयर्स इंजरीज की वजह से टीम से बाहर हो गए थे। लिहाजा क्लब ने Messi को उनका फर्स्ट ऑफिशियल मैच खेलने के लिए कहा, टीम आरसीडी एस्पेन्योल के खिलाफ। Messi ने वो मैच खेला और ऐसा खेला ऐसा खेला कि जल्दी ही क्लब ने उन्हें अपने सभी ऑफिशियल मैचेस खेलने के लिए फाइनल कर दिया। और फिर आने वाले मई के महीने में Messi ने एक और नया मुकाम हासिल कर लिया। वो एफसी बार्सिलोना के लिए गोल करने वाले यंगेस्ट प्लेयर बन गए। ये गोल उन्होंने सत्रह साल दस महीने और सात दिन की उम्र में अल्बासीते के खिलाफ किया। Messi को स्पेन की सिटीजनशिप मिल गई। अब उनके पास स्पेन और argentina दो देशों की सिटीजनशिप थी। स्पेन की जनता उनसे उम्मीद कर रही थी कि वो शायद अब अपने इंटरनेशनल मैचेस स्पेन की नेशनल टीम से खेलेंगे, स्पेशली world cup जो कि चार साल में एक बार होता था।
Messi स्पेन में रह रहे थे और बार्सा ने उनके लिए जो किया था उनके लिए वो हमेशा उसके एहसानमंद थे, लेकिन बावजूद इसके वो अपने देश argentina के लिए हमेशा लॉयल बने रहे। उन्होंने argentina की टीम से ही खेलने का डिसीजन लिया, इसलिए बार्सा के खिलाफ खेलते हुए भी Messi ने argentina की अंडर ट्वेंटी नेशनल टीम से कई मैच खेले। सन 2004 में उन्होंने कई और साउथ अमेरिकन देशों जैसे उरुग्वे और पराग्वे के साथ इंटरनेशनल मैच खेले। दो मैचों में तीन गोल्स करके उन्होंने इंटरनेशनल सॉकर सीन में अपना नाम बुलंदियों पर पहुंचा दिया। सन 2006 की argentina की world cup टीम से Messi के खेलने को लेकर कुछ डाउट था। दिन ब दिन Messi और शानदार होते जा रहे थे और 2005-6 के सीजन तक वो बार्सा टीम के स्टार रिजर्व बन चुके थे। सत्रह गेम्स में छह गोल्स के साथ वो एक बार फिर एक नए और शानदार सीजन के लिए एकदम रेडी थे। पर तभी कुछ ऐसा हुआ कि जिसने argentina की फुटबॉल history में लेजेंड बनकर उभरने वाले इस नए सितारे के सामने एक नया चैलेंज खड़ा कर दिया। एक नया सफर, फिर नई मुश्किलें। लेकिन लेजेंड्स मुश्किलों से घबराते नहीं, उन्हें फेस करते हैं, इसीलिए तो वो लेजेंड्स होते हैं। तो इस बार Messi द गोट ने कैसे फेस किया ये नया चैलेंज? इस चैलेंज में वो हारे या जीते?